Hello friends, welcome back. आप लोगों ने golgappe ki kahani पार्ट 1 तो अब तक देख लिया होगा। चिंकी पिंकी अपनी मम्मी के लिए golgappe बना रही थी, तभी गेट पे कोई आ गया था। बेल बजी थी, लेकिन पता नहीं वो कौन था। इसको जानने के लिए चलिए हम पार्ट 2 देखते हैं। मैं पोस्टमैन, शर्मा जी का पार्सल आया है।
आप अंदर कैसे आ गए? दरवाज़ा तो बंद था।
ये लड़की, शोर मत मचाना वरना जान से मार दूंगा। चल बता, तिजोरी कहाँ है घर की?
कौन हो तुम?
पहले बताओ तिजोरी कहाँ है, और मेरे सामने ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश मत करना।
वो पीछे वाले रूम में है।
तुम यहाँ से हिलना मत।
चिंकी, तुम किससे बात कर रही थी? कौन था गेट पर? हमारे घर में चोर घुस आया है पिंकी। क्या? कहाँ है वो अभी? अंदर वाले रूम में। मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बहुत डर भी लग रहा है। हमें कुछ तो करना होगा चिंकी। अच्छा ये बताओ, तुमने वो golgappe के पानी बना लिए थे? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? घर में चोर है, हमारी अलमारी ले जा रहा है वो, और तुम यहाँ पे golgappe की बात कर रही हो। हाँ, वही golgappe जो हम दोनों ने बनाए थे मम्मी के लिए। जाओ, किचन में रखा हुआ है, जाके खा लो। नमस्ते पोस्टमैन जी।
ये लड़की, कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रही हो?
अरे अरे, कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं तो बस पूछने आई थी कि आपको कुछ चाहिए तो नहीं।
नहीं, कुछ नहीं चाहिए, निकलो यहाँ से और आना मत।
ठीक है, मैं तो जा रही हूँ, बस पूछना था कि पानी तो नहीं चाहिए आपको।
अच्छा ठीक है, बस एक गिलास पानी लेके आ जाओ।
अब सबक सिखाती हूँ मैं इस चोर को। ये लीजिए पानी।
दो। ये तुमने क्या कर दिया पागल लड़की, मेरी आंख में एक जलन हो रही है।
पर मैंने तो आपको पानी दिया, आपने ही तो मांगा था ना पानी।
जल्दी से साफ पानी लेके आओ अभी।
पानी तुम अब जेल में जाके पीना, क्योंकि हमारे यहाँ तो यही पानी मिलता है।
आ मेरी आंख, ओह कुछ दिख नहीं रहा।
चिंकी!
मैं तुम लोग के सामने हाथ जोड़ता हूँ, मुझे पानी दे दो, मुझे अपनी गलती का एहसास है।
हेलो, पुलिस स्टेशन जी, हमारे घर में चोर घुस आया है, आप जल्दी से आ जाइए। ये लो पानी और मुंह धो लो।
जी हाँ इंस्पेक्टर, यही है वो चोर जो हमारे घर में चोरी कर रहा था।
चलो अब तुम्हारी अच्छे से खातिरदारी करते हैं।
अब जान में जान आई। वैसे चिंकी, तुमने तो बहुत कमाल का काम किया था। हाँ भाई, मैं golgappe खाने के लिए थोड़ी ना मांग रही थी, मैंने तो उसके मुंह पे दे मारा उस golgappe का पानी। बेचारा एकदम छटपटा रहा था। लग रहा मम्मी आ गई हैं। बेटा तुम लोग ठीक तो हो? ये बाहर पुलिस कैसी आई है? मम्मी, घर में चोर आ गया था, लेकिन हमने उसे पुलिस को हवाले कर दिया। तुम लोग ठीक हो ना? जी मम्मी, मुझे तुम दोनों पर बहुत गर्व है कि तुम लोगों ने अपना धैर्य नहीं खोया और इस संकट की घड़ी में भी साहस से सामना किया है। I am proud of you Pinky Chinki. Hello friends, कैसा लगा आपको हमारा ये एपिसोड पार्ट 1 एंड पार्ट 2? अगर अच्छा लगा है तो comment करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। हम आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आएंगे आगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।